अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और जनाब सुनाएं, कैसी गुजर रही हैं आपकी सर्दियाँ, कैसे गुजर रहे हैं दिन रात, और कैसा है आप लोगों के शहरों का मौसम?
ये प्याज धो ली है?
नहीं बाजी अभी नहीं।
ये प्याज धो लेना, मटर धोएं।
ठीक है बाजी। जी बाजी वो भी धोए हैं वो भी धोए हैं। गाजरें भी।
तो काफ़ी दिनों से आप लोगों के लिए मैं कोई व्लॉग नहीं बना पाई थी, जिसके लिए I am really very sorry, but आजकल रूटीन कुछ इतनी ज़्यादा बिज़ी चल रही है uh, कि मुझे टाइम ही नहीं मिल पा रहा। हाँ ये है कि वक्त के साथ साथ मैं थोड़ा बहुत शूट कर लेती हूँ और अब मुझे टाइम मिला तो मैंने एडिट करके आप लोगों के लिए व्लॉग अपलोड कर दिया। इतनी लेट व्लॉग क्यों अपलोड कर रही हूँ, इतने दिनों से कहाँ गायब हूँ, सब कुछ आप लोगों को इस व्लॉग में बताऊँगी और क्यों मैं व्लॉग नहीं बना पा रही थी इसका रीज़न भी मैं आपको आज के व्लॉग में ही बताऊंगी। बस आप लोगों ने व्लॉग को पूरा देखना है। अभी तकरीबन सुबह साढ़े ग्यारह बजे का टाइम है। फ्रेश मिल्क हो गया था ख़त्म, तो मैंने थोड़ा सा फ्रेश मिल्क साथ वाले स्टोर से मंगवा लिया था। बाकी जो हमारा दूध वाला है वो तकरीबन तीन से चार बजे के दरमियान आता है। आज मेरे husband ने मुझे और मेरे बेटे को काफ़ी बड़ा surprise दिया। मैं और मेरा बेटा आराम से घर में क्विल्ट के अंदर बैठे हुए थे, तो मेरे husband आए हैं अचानक से और कहते हैं कि दोनों बाहर आओ, एक surprise है। तो हम बड़ा हैरान हुए कि यार ऐसा कौन सा surprise है जो घर के बाहर है। तो हम आए तो यहाँ पर बाइक खड़ी हुई थी। मतलब मैं तो हैरान ही रह गई कि आप क्यों बाइक लेकर आए हैं और किस लिए लेकर आए हैं। तो वो असल में मेरे बेटे के लिए बाइक लेकर आए थे। आ, बाइक वैसे अनसेफ राइड है, लेकिन ये है कि अब क्योंकि माशाल्लाह बेटा बड़ा हो रहा है और उसको काफ़ी शौक़ था बाइक चलाने का, तो मेरे husband कहने लगे कि अभी इसको होंडा सी डी सेवेंटी ले देते हैं, तो ये है कि ये इस पर प्रैक्टिस कर लेगा, फिर थोड़ा और बड़ा होगा तो फिर इसको इसकी पसंद की ले देंगे। तो बस इसीलिए जी ये बाइक आई थी। मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी अपनी खुशी शेयर करती हूँ। और वैसे भी ये मेरे बेटे की माशाल्लाह माशाल्लाह पहली बाइक है। अल्लाह ताला ना सिर्फ मेरे बच्चे को बल्कि सब के बच्चों को अपनी हर नेमत से नवाजे, आमीन। जब से मैं मुल्तान से होकर वापस आई हूँ ना, तब से घर की कोई रूटीन ही नहीं सेट हो पा रही। बस अजीब सा घर में ना एक प्रॉब्लम सी हुई हुई है। तो कभी कुछ नहीं है, कभी कुछ नहीं है, कभी कोई चीज़ अपनी जगह पर नहीं है, कभी कोई चीज़ अपनी जगह पर नहीं है। लेकिन इंशाल्लाह सब कुछ सेटल डाउन हो जाएगा। आटा घर में ख़त्म हुआ हुआ था और समिया ने मुझे अभी कोई हार्डली पाँच मिनट पहले बताया कि बाजी रोटी नहीं बन सकती क्योंकि आटा ख़त्म हुआ हुआ है। तो मैं फिर फटाफट गई हूँ, आटा ले आई हूँ। आटा लेने स्टोर पर गई हूँ तो उनके पास एक ही पैकेट पड़ा हुआ था। मैंने कहा भाई फ़िलहाल एक ही दे दो, बाकी शाम में आएगा तो फिर मैं और पैकेट्स मंगवा लूँगी। यहाँ पर मैंने आटा लाकर समिया को दे दिया है, तो बस अब समिया जल्दी जल्दी आटा गूंद कर रख देगी। आज लंच में दो चीज़ें बनाई हैं मैंने। एक तो मैंने मिक्स सब्ज़ी बनाई है जिसके साथ रोटी हो जाएगी, और साथ में मैं बना रही हूँ बिरयानी, क्योंकि तरब दो दिन से ज़िद कर रही थी कि मम्मा बिरयानी बना कर दें और मुझे टाइम नहीं मिल रहा था, तो आज मैंने बिरयानी भी बना दी है। अच्छा, घर में ये जो सारा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ हुआ है ना, वो इस वजह से है कि मुकद्दस की तबीयत ठीक नहीं है और तकरीबन पाँच दिन हो चुके हैं, पाँच से छः दिन हो चुके हैं मुकद्दस काम पर नहीं आई है। वो सर्वेंट क्वार्टर में ही होती है, रेस्ट करती है क्योंकि उसका हो गया है जी Miscarriage. और वो कहती तो रहती है कि बाजी मैं ठीक हूँ, मैं आ जाती हूँ, मैं काम कर लेती हूँ, लेकिन मेरा ही दिल नहीं मानता कि मैं उसको इस हालत में बुलाऊँ और उसको कहूँ कि नहीं तुम मेरा काम करो। तो बस इसलिए सारा काम जो है वो मुझे और समिया को देखना पड़ता है। बल्कि आप लोगों को मैंने बताया ही है कि समिया से मैं किचन के काम कोशिश करती हूँ कि ना करवाऊँ, लेकिन अब मजबूरी है तो समिया और मैं फिर मिलकर सारे काम करते हैं। अच्छा, तो फैमिली में आ रही है एक शादी, पूरी शादी तो अटेंड नहीं करनी क्योंकि बच्चों के स्कूल हैं, तो वलीमा अटेंड करने का प्रोग्राम है इंशाल्लाह हमारा। तो उसी के लिए मैंने ये नया सूट बाय किया है। मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखाती हूँ। ये वेलवेट का सूट है और इसके ऊपर बहुत ही खूबसूरत डल गोल्ड काम हुआ हुआ है। सूट तो अभी मेरा स्टिच होने के लिए गया हुआ है, लेकिन दुपट्टा मेरे पास था क्योंकि मैंने इसकी पाइपिंग वगैरह करवाई थी, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। मुझे ज़रूर बताइएगा कि सूट आप लोगों को कैसा लगा। वैसे मैं ब्लैक कलर पहनती नहीं हूँ, लेकिन ये फ़र्स्ट टाइम मैंने वेलवेट में ब्लैक कलर लिया है। क्यों नहीं पहनती, बस मुझे ब्राइट कलर्स ज़्यादा अच्छे लगते हैं बजाय इसके कि मैं ब्लैक ब्राउन पहनूँ। मैं ब्राइट कलर ज़्यादा मुझे अच्छे लगते हैं, लेकिन ये फ़र्स्ट टाइम मैंने ब्लैक लिया है, तो let's see अब ये कैसा लगता है। सूट तो बहरहाल माशाल्लाह बहुत प्यारा है, लेकिन पहन कर पता चलेगा कि कैसा लगता है। अच्छा, ये सूट मैंने रिंकल्स ब्रांड है वहाँ से बाई किया है। रिंकल्स की ब्रांचेस मैं आपको बता देती हूँ, लिबर्टी में है और फिर हुसैन चौक पर है और I think Model Town link road पर भी इनकी ब्रांच है। इनके जो एम्ब्रॉयडर्ड क्लोथ्स हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। एक बार आप लोग जाएं, उनकी इनके पास शिफॉन के भी मिल जाएंगे आपको, वेलवेट की भी बेतहाशा वैरायटी मिल जाएगी। वेलवेट के और भी काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स थे उनके पास, जैसे बॉटम ग्रीन, सी ग्रीन भी था, बट मुझे क्योंकि ब्लैक ही बाई करना था इसलिए मैंने ब्लैक ही बाई किया। और ये सूट मैंने सेल पर लिया है, सेल में मुझे ये मिला है जी थर्टीन थाउजेंड का। अब सेल ख़त्म हो चुकी है तो I don't know अब इसकी एक्चुअल प्राइस मेरा ख्याल है या तो सोलह थी या साढ़े सोलह थी, कुछ इसी तरह से थी। अच्छा, तो मैं गई थी लिबर्टी, वहाँ से मैंने अपने लिए वॉच बाय करनी थी। लिबर्टी में ना तीन चार ऐसी शॉप्स हैं जहाँ पर आपको ब्रांडेड वॉचेस मिल जाती हैं और बहुत अच्छी मिल जाती हैं, तो मैंने वहीं से अपने लिए वॉच बाय की है। वैसे I am not a big fan of wearing watches, but कुछ जगहें ऐसी होती हैं मुझे जहाँ पर वॉच पहन कर जाना अच्छा लगता है। आ, मतलब हाथ में आपने लाइक गोल्ड की चूड़ियाँ पहनी हुई हो, हल्की हल्की सी नफीस सी, और साथ में खूबसूरत सी वॉच पहनी हुई हो ना, तो फिर लाइक कलाई बड़ी प्यारी सी लगती है, मुझे ऐसे फील होता है। तो मेरी एक पहले वॉच थी लेकिन वो ज़रा ख़राब हो गई थी, तो अब मैंने अपने लिए नई वॉच ली है। ये देखें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, और ये स्लिम स्टार की वॉच है। इसमें ना मैंने ना तो ये बिल्कुल गोल्डन में ली है, ना ही बिल्कुल सिल्वर में ली है, ठीक है। ये मैंने ज़रा कुछ इस तरह से ली है कि मैं इसको हर सूट के साथ वेयर कर सकूँ।
इसमें डल गोल्ड के साथ ना सिल्वर, ग्रेइश सिल्वर का कॉम्बो है, ये आप लोगों को जैसे कि नज़र आ रहा है। और मैंने डायल भी इसका ब्लैक लिया है और ये वॉच मैंने ली है जी टेन थाउजेंड की। अगर आप लोगों को अच्छी वॉचेस देखनी है तो लिबर्टी में तीन से चार शॉप्स ऐसी हैं जहां पर आपको अच्छी वॉचेस, बड़े ब्रांडेड वॉचेस बहुत मुनासिब प्राइस पर मिल जाती हैं। वैसे मैंने वहाँ से अपने लिए ज्वेलरी भी ली थी, शूज़ भी लिए थे, लेकिन इस व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ सॉरी शेयर नहीं कर पाऊँगी। नेक्स्ट किसी व्लॉग में ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। एक्चुअली अभी काम का बर्डन मेरे ऊपर कुछ ज़्यादा ही है मुकद्दस के ना होने की वजह से, तो इंशाल्लाह जैसे ही थोड़ा सा मुझे रिलीफ मिलेगा ना, मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। असल में मुकद्दस ने थोड़ी सी गलती ये की थी कि Miscarriage होने से तीन दिन पहले ही उसको ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई थी और उसने सीरियस ही नहीं लिया इस बात को और उसने मुझसे भी जिक्र नहीं किया। उसी हालत में वो काम करती रही, उसी हालत में वो अपने रिश्तेदारों से भी मिलने गई, उसी हालत में उसने ट्रैवलिंग भी की अपने रिश्तेदारों के पास जाने के लिए। तो उसका जो आ, मामला था ना वो काफ़ी बिगड़ गया। आ, फिर खैर फाइनली मैंने उसको डॉक्टर वगैरह के पास भेजा और अब ये है कि वो रेस्ट पर है। मुझे खैर कहती तो रहती है कि मैं काम करने के लिए आ जाती हूँ, लेकिन आ, मुझे मुनासिब नहीं लगता क्योंकि मैं ये नहीं चाहती कि मेरी वजह से ना उसको कोई भी प्रॉब्लम हो या उसका कोई भी मज़ीद उसका काम जो है वो ख़राब हो जाए। इसलिए मैंने उसको कहा कि नहीं, अभी तुमने नहीं आना, कम अज़ कम बीस दिन तो तुमने काम पर आना ही नहीं है। इसीलिए बस समिया है, जितना समिया से हो पाता है वो कर देती है। बाकी किचन का मेजर काम जो है ना सारा वो मुझे ख़ुद देखना होता है। और आप लोगों को पता ही है कि किचन के काम कब ख़त्म होते हैं, सुबह से लेकर रात तक किचन के नॉन स्टॉप काम चलते हैं। अब नाश्ते बन रहे हैं तो अब लंच बन रहे हैं तो अब डिनर बन रहे हैं। तो ये है कि फिर व्लॉग के लिए बिल्कुल टाइम ही नहीं मिल पाता। दरमियान में ये शादी का सिलसिला एक शुरू हो गया है, उसके लिए भी ज़ाहिर है मुझे तैयारी करनी पड़ रही है, बाज़ार के चक्कर, सैलून के चक्कर, ये वो। तो बस इसके अलावा और कोई ऐसी मसरूफ़ियत नहीं है, यही मसरूफ़ियत मेरे लिए काफ़ी है। और ज़्यादा लंबा व्लॉग मैं आप लोगों के लिए आज नहीं कर पाई हूँ, लेकिन इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि आहिस्ता आहिस्ता रूटीन बेहतर करूँ और आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे व्लॉग लेकर आऊँ। तो अगर आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।